हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट 11 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे अरब संसार के बारे में। इस चैप्टर के अंदर में इस्लाम धर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंदर में हम डिस्कस करेंगे इस्लाम धर्म का उद्भव किस प्रकार से हुआ, मोहम्मद पैगंबर जी का इस्लाम धर्म के अंदर में क्या रोल था, मक्का और मदीना के बीच में किस तरह के कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे, साथ साथ में जो खलीफाओं का दौर था वो किस प्रकार का रहा, उसके बारे में यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो जितने भी टॉपिक्स हैं सारे इंपॉर्टेंट है, अक्सर एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर में पूछा भी जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं हर एक टॉपिक को। सबसे पहले मैं बात करूँ इस्लाम धर्म का उद्भव हुआ किस प्रकार से, तो इस्लाम धर्म का उद्भव कबीलाई और रेगिस्तानी परिवेश के अंदर में देखा जाता है और इसका जो फैलाव हुआ जिस क्षेत्र में हुआ वो सांस्कृतिक और राजनीतिक तौर पर शक्तिशाली था। पूर्वी रोमन साम्राज्य और ससानिया साम्राज्य के अंदर में इसका सबसे ज्यादा फैलाव देखा जाता है। छठी शताब्दी तक अगर आप देखोगे उस समय का टाइम पीरियड को, तो सीजर उस समय शासक था और सीजर का जो पोपवाद की जो विचारधारा थी वो बहुत ज्यादा विकसित हुई। पोपवाद होता क्या है, तो क्रिश्चियन धर्म के अंदर में जो सबसे प्रमुख जो व्यक्ति होता है उसको पोप कहते हैं। ठीक है, अभी पोप कौन है, ठीक है, और पोप को कहाँ से संचालन किया जाता है, आप देखिए जितने भी स्टूडेंट्स को पता है कमेंट करके बताइए कि इस समय राइट now पोप कौन है, ठीक है, उनका नाम क्या है और कहाँ से उनको संचालन किया जाता है, क्रिश्चियन धर्म का जो पोप है कहाँ बैठते हैं, ये कमेंट करके बताइए। तो क्रिश्चियन धर्म के जो हेड होते हैं उनको हम पोप कहते हैं और उनकी जो विचारधारा होती है वो पोपवाद कहलाती है। तो जो सीजर शासक था उसने पोपवाद की विचारशिला को आधारशिला रखी थी और उसको पूरे लोगों में फैलाया। इसका रीजन क्या था, अगर आप पीछे के चैप्टर्स को देखोगे, पीछे के जो यूनिट्स मैंने पढ़ाया था 9, 10, 11, उनके अंदर में मैंने आपको बताया था कि क्रिश्चियन धर्म को क्यों अपनाया गया, रीजन क्या था क्रिश्चियन धर्म को अपनाने का। रोमन साम्राज्य के अंदर में क्रिश्चियन धर्म को अपनाया गया, ठीक है, रीजन क्या था, जो शासक थे उनके अंदर में कहीं ना कहीं डर का माहौल था, ठीक है, लोगों के अंदर में जो क्रिश्चियन धर्म था वो धीरे धीरे फेवरेट बनता जा रहा था, लोग उसको पसंद कर रहे थे, उसकी जो विचारधारा था उसको अपना रहे थे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो शासक थे वो डर फील कर रहे थे कि अगर हमने क्रिश्चियन धर्म को नहीं अपनाया या फिर ये क्रिश्चियन धर्म कहीं लोगों का साथ देने लगा, जो आम जनता उसका साथ देने लगा, तो जो हमारा सत्ता है उसका पतन हो जाएगा, उसकी सत्ता का अंत हो जाएगा। तो उसके कारण से जो भी शासक था उसने पोपवाद और जो भी उसकी विचारधारा थी, क्रिश्चियन धर्म की जो विचारधारा थी उसको अपनाया और पूरे साम्राज्य के अंदर में लागू किया, ठीक है, एक तरह से हथियार की तरह से यूज कर रहा था। बट समय के साथ में उसके अंदर में भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे, जो मैंने पीछे के चैप्टर्स में बता रखा है। तो अगर आपने नहीं देखा वीडियोस तो उन वीडियोस को भी जरूर देखें, जिसको आपको पीछे के पॉइंट्स भी क्लियर हो जाए। तो अब हम बात करते हैं कि छठी शताब्दी के अंदर में सीजर का जो पोपवाद था वो अपने चरम पर था, ठीक है, वो बहुत अच्छे तरीके से चल रहा था समाज के अंदर में। इसके कारण से एक इंपैक्ट ये भी देखा जाता है कि राजनीतिक और धार्मिक क्षेत्र के अंदर में स्थिरता आ चुकी थी। जब क्रिश्चियन धर्म आया था, ठीक है, तो उस समय पे क्या था कि लोगों के अंदर में विद्रोह का चीजें आ रही थी, लोग जागरूक हो रहे थे, लोग विद्रोह कर रहे थे, ठीक है, धर्म को लेकर प्रेरित हो रहे थे, तो काफी ज्यादा राजनीतिक और धार्मिक अस्थिरता आ चुकी थी। तो जिसके कारण से जो शासक थे रोम रोमन साम्राज्य के और आसपास के जो क्षेत्र के जो शासक थे, उन्होंने क्या किया, क्रिश्चियन धर्म को अपनाया। पर अब साथ साथ समय के साथ में क्या होता है, यहाँ पे देखा जाता है कि राजनीतिक स्वरूपों के कारण से धार्मिक असंतोष जुड़ता चला जाता है। किसी भी नए धर्म के उदय के पीछे सबसे बड़ा मेन रीजन होता है कि असंतोष की भावना। अगर आपके मन में किसी तरह की असंतोष की भावना है तो एक नया रेवोल्यूशन होता है, एक नया चीज का उत्पन्न होता है, ये देखा जाता है। कोई नई राजनीतिक पार्टी का भी अगर गठन हो रहा है ना, तो उसका पीछे मेन होता है कि जो धार्मिक जो लोग हैं जो उस पार्टी से जुड़े हुए हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं आइडियोलॉजी को लेकर डिफरेंस आ गया, उनके अंदर कहीं ना कहीं असंतोष की भावना आ गया, जिसके कारण से कुछ नई चीज का यहाँ पे उदय देखा जाता है। तो सेम एक नए धर्म का उदय भी माना गया किसके कारण से, धार्मिक असंतोष की भावना के कारण से। मेन रीजन क्या रहता है कि राजनीतिक स्वरूप था वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट कर रहा था धार्मिक असंतोष को फैलाने के लिए, ठीक है, जिसके कारण से ये चीजें देखी जाती है। और यहीं से आप देखोगे तो इस्लाम धर्म का उदय देखा जाता है। अरब प्रायद्वीप के अंदर में आप देखोगे तो दक्षिणी जो हिस्सा था वो शक्तिशाली राजवंशों का उदय देखा गया। यहाँ पर इसकी मिट्टी थी वो काफी ज्यादा उपजाऊ थी। लोबान का उत्पादन किया जाता था बड़े स्तर पर। लोबान होता क्या था, एक तरह की महंगी वस्तु होती थी। इन राज्यों के जो शासक थे, शाही शासक पुरोहित हुआ करते थे। मक्का के जो व्यापारिक केंद्र थे वो निर्यात में इन्हीं की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी, ठीक है। लोबान का सबसे ज्यादा उप निर्यात मक्का के व्यापारिक केंद्रों के थ्रू किया जाता था। अरब के प्रायद्वीप जो ये जो प्रायद्वीपीय जो थे क्षेत्र थे और इन साम्राज्यों के नजदीक जो स्थित क्षेत्र थे वो राजनीतिक हलचलों से प्रभावित होते रहते थे। जो भी इंपैक्ट हो रहा होता था वहां पे, उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं अरब के प्रायद्वीपीय जो साम्राज्य थे उनके ऊपर में भी देखने के लिए मिलता था। अगर पॉजिटिव इंपैक्ट है, पॉजिटिव इंपैक्ट मतलब क्या, व्यापारिक क्षेत्र में जैसे विकसित हो रहे हैं, ठीक है, अगर और भी चीजें बढ़ रही हैं, राजनीतिक उथल पुथल जो भी हो रहा है, तो उसका इंपैक्ट डायरेक्टली अरब के प्रायद्वीपीय साम्राज्य के ऊपर में देखने के लिए मिलता था। इस क्षेत्र में यहूदी और ईसाई धर्म लोकप्रिय था। किसी और वीडियो के अंदर में हम एक एक धर्म को भी डिस्कस करेंगे डिटेल में कि कैसे उत्पत्ति हुई। अभी तो हम सिर्फ क्वेश्चन के बेसिस पे इसको पढ़ने वाले हैं। तो इस क्षेत्र के अंदर में देखा गया कि यहूदी और ईसाई धर्म लोकप्रिय था। एक ईश्वरवाद, ठीक है, धर्म की आस्था का हिस्सा था। एक ईश्वरवाद क्या होता है, जहां पर बोला जाता है कि ईश्वर सिर्फ एक है, एकमात्र ईश्वर है, एक की ही हमें पूजा करनी है, एक ही आराधना करनी है। अगर आप हिंदू में देखोगे, हिंदू धर्म में, तो हम यहाँ पे एक ईश्वरवाद की अवधारणा को फॉलो नहीं करते, ठीक है। यहाँ पे हर चीज़ के लिए हमारे अलग अलग भगवान हैं, हम उनको मान के चलते हैं कि ये चीज़ इनके लिए है, ठीक है, उसके हिसाब से हम उनको फॉलो अप करते हैं। बट अगर आप क्रिश्चियन धर्म की बात करो, इस्लाम धर्म की बात करो, और भी बहुत सारे धर्म हैं, तो वहाँ पे एक ईश्वरवाद की अवधारणा को फॉलो किया जाता है कि भगवान एक है, सिर्फ एक की अवधारणा करना है, एक ही नाम के पीछे जाना है, ठीक है। पर हमारे हिंदू धर्म में ऐसा नहीं है। दोनों धर्म की एक पैगंबरी परंपरा थी। एक पैगंबरी मतलब क्या कि एक संदेशवाहक है, उसके बेसिस पे ही आगे लोगों तक मैसेज पहुंचाया जा रहा है। जैसे मोहम्मद पैगंबर थे, तो मोहम्मद पैगंबर जी ने क्या बोला कि भैया मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मुझे भगवान ने भेजा है कि मैं लोगों तक सही मैसेज पहुंचा सकूं, लोगों का ज्ञान उदय कर सकूं, लोगों को मैं चीज़ें बता सकूं। इस तरह की चीज़ें वहां पर रखी गई। तो एक तरह से पैगंबरी परंपरा, पैगंबरी मतलब क्या होता है, संदेशवाहक, जिसको हम हिंदी में, शुद्ध हिंदी में बोल सकते हैं संदेशवाहक, ठीक है। तो पैगंबरी परंपरा पर आधारित थी।
दोनों मृत्यु के बाद जीवन में विश्वास रखते थे, दोनों यहाँ पे मानते थे। जैसे आप यहाँ पे बात करो, यहूदी की बात करो, ईसाई की बात करो, तो यहाँ पे इन दोनों का भी मानना था कि मृत्यु के बाद जीवन संभव है। ठीक है, अब अगर मैं मोहम्मद पैगंबर जी के बारे में बात करूँ तो मोहम्मद पैगंबर जी का जो जन्म था 570 ईसा में हुआ। ठीक है, और 8 जून 632 ईसा को उनकी मृत्यु हो जाती है। इनका जो जन्म जन्म था प्रारंभिक मक्का में ही बीता था। जन्म का जो प्रारंभिक जीवन था वो मक्का के अंदर में ही बीता। ठीक है, यहाँ पे बात करोगे तो ये वाणिज्यिक जो मक्का जो था वाणिज्यिक और धार्मिक वित्तीय केंद्र था। मक्का परिवर्तित दक्षिणी एवं पूर्वी व्यापार मार्गों का मिलन स्थल था। ठीक है, यहाँ पे दक्षिण और पूर्व का जो व्यापार मार्ग थे वहां पे आके मिलते थे, एक जगह सेंटर पॉइंट के तौर पे विकसित होता चला जाता है। ठीक है, इस कारण से दक्षिणी अरब राज्य विकसित हुआ। अब देखो यहाँ पे मक्का जो था व्यापार केंद्र के तौर पे विकसित हो रहा था। यहाँ पे वा, वा, जो वाणिज्यिक कमर्शियल जो पोर्ट थे वो भी बहुत ज्यादा थे। धार्मिक तौर पे, वित्तीय तौर पे यहाँ पे केंद्र के तौर पे विकसित होता चला गया, जिसके कारण से इसके आसपास के जो क्षेत्र थे, जो अरब के दक्षिणी हिस्सा था वो भी विकसित होता चला गया। यमन राजशाही के बाद मक्का वासियों ने इस व्यापार केंद्र पर नियंत्रित किया। जो यमन के बाद जब यमन जो राजशाही थे जैसे वो पीछे हटते तो जो मक्का वासी थे उन्होंने इसके ऊपर नियंत्रित किया और इसके व्यापार को संभाला। ससानियों ने ससानियों एवं रोमन साम्राज्य के युद्ध के कारण मक्का के रास्ते होने वाले व्यापार का महत्व बढ़ गया। जब ससानी और रोमन साम्राज्य के बीच युद्ध हुआ तो उसके कारण से क्या हुआ, मक्का के अंदर में जो भी रास्ता था और उसके आसपास में होने वाले व्यापार, उसका इंपॉर्टेंस बढ़ा। ठीक है, अभी अगर आप उसी एग्जाम्पल को लेके चलोगे तो अभी रसिया और यूक्रेन के बीच में वॉर हो रहा है। ठीक है, उसको लेकर काफ़ी सारी सेक्टर के अंदर में इंपैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है और सभी कंट्री कहीं ना कहीं उस चीज़ को झेल रहे हैं। ठीक है, भारत हो, अमेरिका हो, सब झेल रहे हैं। काफ़ी सारे ऐसे कंट्री निकल के आए या फिर ऐसी चीज़ें निकल कर आई जो उनको बेनिफिट हुआ, उस चीज़ का वो उन्होंने फ़ायदा उठाया और उसका वो यूज़ कर रहे हैं। चाहे आप चीन की बात करो, चाहे उसके आसपास के क्षेत्रों की बात करो, ठीक है, तो उन्होंने हथियार बेचकर अलग अलग तरीके से चीज़ों का फ़ायदा उठाया। हमने भी फ़ायदा उठाया। हमने फ़ायदा क्या उठाया, कच्चे ते, मतलब जो रसिया से तेल हमने खरीदा सस्ते रेट पे खरीदा। ठीक है, जो हम अनाज का उत्पादन करते थे उसको हमने बड़े स्तर पर बाहर बेचा, जबकि बाहर बेचना हम बेचते नहीं थे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे देखी गई, तो इसका कहीं ना कहीं हम फायदा उठा रहे थे और उनका महत्व बढ़ता चला गया। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं रास्ते का, मैंने यहाँ पे कुछ जो बताया है वो अलग है, मैं इसका बेनिफिट बता रहा हूँ कि जब एक युद्ध होता है तो उसका बेनिफिट क्या है। तो उसके आसपास का जो क्षेत्र था वो इंपॉर्टेंट होता चला गया था व्यापार के महत्व से। ठीक है, ये यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, 400 ईसा के करीब में मक्का की स्थापना हुई थी। यहाँ के जो बाजार थे वस्तु विनिमय होता था इस बाजारों के अंदर में। 600 ईसा के आसपास में एक पूर्ण विकसित बाजार बन चुका था ये। चीन, भारत एवं दक्षिणी अरब से यहाँ पे सामान लाया जाता था। ठीक है, अफ्रीका के दासों का व्यापार भी यहाँ पर होता था। मक्का को कुरैशी कबीलों का वित्तीय रूप से समृद्ध किया था, किया जाता था। ठीक है, जो कुरैशी कबीले थे उनके नियंत्रित में ये सारा मक्का का रहता था।
इन्होंने मक्का का दाइसल दाइसल दाइस्कल द्वारा मार्ग में शांति स्थापित करने के लिए व्यापार को विकसित करके उसकी सहायता पहुंचाई। दाइस्कल होता क्या है? तो दाइस्कल द्वारा एक मार्ग बनवाया गया था जिसमें व्यापार मार्ग के अंदर में शांति स्थापित हो, किसी तरह का लूटपाट ना हो। क्योंकि अक्सर यहाँ पे क्या होता था, शिकायतें आती थी कि जो भी व्यापारी आ रहा है मक्का के मार्ग में व्यापार करने के लिए तो उनके साथ लूट खसोट होते था, उनके ऊपर हमला किया जाता था। तो उसके ऊपर में शांति स्थापित हो, उसके लिए दाइस्कल द्वारा मार्ग का स्थापना, शांति स्थापित करके मार्ग को विकसित किया गया था, मक्का के मार्ग को, ठीक है। जिसके अंदर में रोल देखोगे तो मोहम्मद पैगंबर के जो परदादा थे हासिम, उनको श्रेय जाता है इसके लिए, शांति स्थापित करने के लिए, मार्ग बनाने के लिए इसका इनका श्रेय जाता है। यह व्यापारिक एवं धार्मिक हितों की रक्षा करता है, ठीक है। ये जो रास्ता बनाया गया था उसका मेन इंपॉर्टेंस क्या था कि व्यापारिक, जो भी व्यापार करने आ रहा है उसकी हितों की रक्षा करना, धार्मिक हितों की रक्षा करना, जिसके कारण से यहाँ पे रोड का निर्माण किया गया था, शांति स्थापित करने के लिए एक मार्ग का, कि प्रॉपर एक रास्ता हो, इस रास्ते से ही आ सकते हैं। और इसका जो श्रेय जाता है, क्रेडिट जाता है, वो मोहम्मद पैगंबर जी के जो दादा थे, ठीक है, हासिम जी, उनको यहाँ पे क्रेडिट दिया गया है। कुरैश कबीले जो थे व्यापार पर अपनी पकड़ मजबूत बनाए रखी थी। छठी शताब्दी के अंत में इन्होंने इनके अंदर दरार पड़ने लगी थी, ठीक है। शहरीकरण के कारण मक्का पशुपालक संस्कृति के आदर्शों से हट गया। जब शहरीकरण का उदय होता है तो यहाँ पे मक्का का जो मेन अगर देखोगे स्ट्रक्चर देखोगे, अगर कोई आप गूगल पे इमेज भी सर्च करोगे ना तो उस टाइम के पीरियड का, तो आपको जितने भी इमेज मिलेंगे वो पशुपालक संस्कृति से रिलेटेड मिलेंगे। अभी मैंने कुछ टाइम पहले जो मोहम्मद पैगंबर जी थे उनके आसपास की इमेज में गूगल पे सर्च कर रहा था, ए आई के द्वारा बनाए हुए इमेज देख रहा था, तो एआई भी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो भी अगर इमेज क्रिएट कर रहा है, ऑटोमेटिक इमेज क्रिएट कर रहा है, तो वो कहीं ना कहीं इमेज जो था पशुपालक संस्कृति से रिलेटेड इमेज क्रिएट कर रहा था कि एक व्यक्ति है, व्यक्ति के आसपास में भेड़ बकरी ये सब चीज़ें और आसपास में पूरा बंजर जमीन, इस तरह का दिखाया जा रहा था। तो कहीं ना कहीं जो एक शहरीकरण से पहले का जो उनका स्ट्रक्चर था या संस्कृति देखोगे तो पशुपालन संस्कृति को फॉलोअप कर रहे थे। पर जब शहरीकरण का विकास होता है तो वहाँ पे जो पशुपालन संस्कृति है उससे धीरे धीरे वो पीछे हटते चले जाते हैं। मक्का का विकास अपने चरम पर पहुंच चुका था। व्यापारिक अर्थव्यवस्था के कारण धन का संकेंद्रीकरण कुछ लोगों के पास रहा। जो ऐसा नहीं था कि मक्का तो विकसित हो रहा था, पर मक्का का विकसित होने के साथ साथ में आप देखोगे तो उसका पैसा जो है ना कुछ लोगों के पास में ही जा रहा था। सभी समाज समाज के अंदर जैसे मान लो एक कंट्री विकसित होता है ना तो सभी लोग उसके साथ विकसित करते हैं, सभी लोग उसके साथ ग्रो करते हैं। पर यहाँ पे ये सारी चीजें नहीं थी। जैसे कि आप कुछ समाज के बारे में बात करोगे, बदुओं के बारे में बात करोगे तो समृद्ध नहीं हुए। बदुओं की जो आर्थिक स्थिति थी वो उस तरह से थी और पिछड़ती चली जा रही थी, ठीक है। तो ये भी चीजें यहाँ पे देखी जाती है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे हम बात करते हैं बदलते कबीलाई समाज के अंदर में समस्याओं का समाधान हेतु इस्लाम की स्थापना हुई। अब जो कबीले समाज थे, ठीक है, वो धीरे धीरे बदल रहे थे। रीजन क्या था बदलने का भैया? तो शहरीकरण आ रहा था, ठीक है, लोग जो थे पशुपालन को छोड़ रहे थे, ठीक है, व्यापार के ऊपर में फोकस कर रहे थे, व्यापार के लिए अलग अलग जगह से आ रहे थे, युद्ध का इंपैक्ट पड़ रहा था, ये सारी चीजें वहां पे थी। तो उनको मैनेज करने के लिए, कबीलाओं के जो समाज थे उनको मैनेज करने के लिए, उनके समस्याओं को समाधान करने के लिए यहाँ पे इस्लाम धर्म की स्थापना होती है। एक आइडियोलॉजी की स्थापना होती है कि इस आइडियोलॉजी के तहत आप सब लोग सही से रह सकते हो, शांति से रह सकते हो और इसको आगे बढ़ा सकते हो। इसके बेसिस पे यहाँ पे इस्लाम धर्म की स्थापना की गई थी, जिसने सांस्कृतिक और राजनीतिक को भी प्रभावित किया। अब जो लोग उससे जुड़े हुए नहीं थे, जैसे आप देखोगे ईसाई धर्म की स्थापना हुई, ठीक है, तो ईसाई धर्म की जब स्थापना हुई तो जो शासक थे उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। पर एक टाइम के बाद जब लोगों ने उस आइडियोलॉजी को अपनाना शुरू किया, बड़े लोग, बड़ी मात्रा में लोगों ने उसको जब फॉलो अप करना शुरू किया, लोगों को जब वो इम्प्रेस कर रहा था कि हाँ ये चीज़ अच्छी है, ईसाई धर्म के अंदर में जो बातें बोली गई वो चीज़ें अच्छी हैं, तब कहीं ना कहीं शासक को ये फील हुआ, जो वहाँ के राजा थे, जो शासक थे, उनको फील हुआ कि अगर हम इसको कंट्रोल नहीं करते हैं, ठीक है, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो धर्म है लोगों के साथ मिलकर हमारे खिलाफ विद्रोह कर दे, ठीक है, और हमें सत्ता से हटा दे। तो उसके कारण से उन्होंने ईसाई, ईसाई धर्म को अपनाया था, ठीक है, ईसाई धर्म को लोगों ऊपर लागू किया था। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी हमें देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पे जो इसका इम्पैक्ट था ना, इस्लाम धर्म को जब लाया गया तो मेन रीजन रखा गया था कि कबीलाई जो समाज है उसको संगठित करना, उसकी समस्याओं का समाधान करना, लोगों को एक आइडियोलॉजी प्रदान करना, ठीक है, वो लोगों को जन जागरूक करना, लोगों के अंदर में ज्ञान उदय करना, ये मेन मोटिव रखा गया था। पर इसका इंपैक्ट देखा गया सांस्कृतिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर भी इसका इंपैक्ट देखा जाता है। मोहम्मद पैगंबर ने, ठीक है, पैगंबर मोहम्मद ने अरब समाज में एकता और सौहार्द की स्थापना के लिए इस्लाम का सिद्धांत रखा था कि पूरे अरब सम, जो समाज है उसके अंदर एकता स्थापित हो, सौहार्द स्थापित हो, उसके लिए यहाँ पे इस्लाम का सिद्धांत रखा गया था। मोहम्मद पैगंबर, ठीक है, पैगंबर मोहम्मद ने मदीना में इस्लामिक राज्य की स्थापना स्थापित किया। पितृहीन बालक, पितृहीन मतलब जिसका पिता ना हो, बालक मोहम्मद पैगंबर का जन्म के बाद उसकी माँ भी चल बसी थी, उनके पिता माँ नहीं थे, उनके मतलब उनके माता पिता नहीं थे, ये ठीक है। पालन पोषण जो थे उनके दादा ने किया था, अब्दुल एम चाचा अबू तालिब ने किया था, ठीक है। उनके दादा का नाम था अब्दुल और उनके चाचा का नाम था अबू तालिब, उन्होंने इनका पालन पोषण किया था। अरब रिवाजों के अनुसार उन्होंने पिता के संपत्ति में हिस्सेदारी नहीं मिली। जो अरब का रिवाज है, रीति रिवाज है, वहाँ पे पिता की संपत्ति में पुत्र का हिस्सेदारी नहीं होता है, ठीक है। युवा अवस्था में पैगंबर मोहम्मद की मुलाकात ईसाई एवं यहूदी पादरियों से हुई थी, ठीक है। उन्होंने उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखी, जो ईसाई पादरी थे, यहूदी पादरी थे, उनसे उन्होंने बहुत सारी चीज़ें सीखी। पच्चीस वर्ष की उम्र में मोहम्मद पैगंबर जो थे वो विधवा खालिद से निगाह कर लिए थे। एक विधवा से उन्होंने निगाह किया जिनका नाम खालिदा था। 610 ईसा में एकांतवास के दौरान में उनको उनको आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई, उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसके बाद उन्होंने पैगंबर मोहम्मद को विश्वास हो गया कि उन्होंने रसूल अल्लाह बनाकर भेजा गया है, ठीक है। जब वो मतलब उनको जब ज्ञान की प्राप्ति होती है तो उसके बाद उनको बिलीव होता है कि अच्छा मुझे जो भेजा गया है एक मैसेंजर के तौर पे भेजा गया है, मुझे अल्लाह ने भेजा है, रसूल अल्लाह बनाकर भेजा है, ठीक है, पैगंबर बनाकर भेजा है, जिससे मैं जाकर लोगों को ज्ञान दे सकूँ, जिसके मतलब लोगों को जागरूक कर सकूँ, ज्ञान उदय कर सकूँ और इस मैसेज को पूरे लोगों समाज के अंदर फैला सकूँ। यहाँ पे उनको ये फील होता है, ठीक है। अल्लाह उनके माध्यम से ईश्वर को अपना संदेश पहुंचाना चाहता है, ये उनको फील हुआ, ठीक है। ये संदेश क्या था, तो ये संदेश मृत्यु तक पहुंचते रहे, ठीक है, जब तक मैं जिंदा हूं जब तक पहुंचते रहे और हर व्यक्ति आगे उसको फॉरवर्ड करते रहे, ये माना गया। जिसमें मेन मोटिव क्या था कि ईश्वर की एकता, ठीक है, जिसमें ईश्वर की एकता की बात कही गई कि भैया सब एक हैं, सब एकता की बात करते हैं। दान देने का उत्तरदायित्व गरीब एवं परिकर्ताओं की सहायता की बात की गई, ठीक है, गरीबों को दान देना, जो आप कल्याण करने लायक हो तो कल्याण करना, ठीक है। सर्वप्रथम जो पत्नी थी खदीजा, ठीक है, इसके बाद में भतीजी अली और आध्यात्मिक वचन ग्रहण किया। जो इसकी जो पत्नी थी और उनकी जो भतीजी थी अली, इन्होंने सबसे पहले आध्यात्मिक जो उनका वचन था वो ग्रहण किया, मतलब इनको माना, इन्होंने इस्लाम धर्म को अपनाया, ठीक है। सबसे पहले इनकी बीवी जो थी खदीजा, ठीक है, वो और इनकी जो भतीजी अली थी उन्होंने अपनाया था, भतीजा, सॉरी भतीजी नहीं भतीजा। इसके साथ साथ में आप देखोगे जो इनकी अनुयायियों की संख्या थी वो धीरे धीरे बढ़ने लगी। मोहम्मद पैगंबर ने वाणिज्यिक की निंदा की और गलत तरीके से व्यापार करने को यहाँ पे उन्होंने त्यागने की बात करी। जो वाणिज्यिक तरीका था, जो कमर्शियल तरीका था, जिस तरीके से व्यापार किया जाता था, उनको इन्होंने नकारा, ठीक है, और उसको गलत तरीके से व्यापार करने पे इन्होंने रोक लगाने की बात करी, ठीक है। धनी लोग के जो सामाजिक दायित्व और बल दिया कि धनी लोगों का क्या इंपॉर्टेंस है मार्केट समाज के अंदर में, क्या रोल बनता है उसके बारे में बताया, ठीक है। ये बताना चाहते थे कि सभी लोग बराबर हैं और बराबर के संबंध होना चाहिए। पैगंबर मोहम्मद ने व्यापारियों के हितों को पर प्रहार किया कि जो हित है उसके ऊपर में इन्होंने डिस्कस किया, ठीक है। सूदखोरी का विरोध किया, ठीक है, जिसके कारण से व्यापारी लोग भी इनसे चिढ़ते चले गए। सूदखोरी मतलब क्या, जैसे आप इंटरेस्ट पे पैसा लगाते हो, किसी को आपने पैसा दिया ब्याज पर, तो उसका सूद खाना, ब्याज खाना, इसके ऊपर उन्होंने रोक लगाई। इस्लाम धर्म के अंदर में ब्याज खाना, ठीक है, ये गलत होता है, ठीक है, तो इसके ऊपर भी उन्होंने बात करी। व्यापारिक पैगंबर मोहम्मद ने राजनीतिक खतरा भी महसूस करते थे। जैसे अब जब धीरे धीरे वो विकसित होते चले गए तो जो भी उस समय जो मक्का के अंदर में जो बड़े बड़े व्यापारी थे, ठीक है, जो बड़े बड़े लोग थे, वो कहीं ना कहीं मोहम्मद पैगंबर के लिए खतरा थे और उनको कहीं ना कहीं वो डर भी था इस चीज़ को लेकर कि आगे हमारे ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है। और इनका मेन रीज़न क्या था कि उन्होंने डायरेक्टली व्यापारिक वर्ग को टारगेट किया, ठीक है, क्योंकि एक वर्ग बहुत ज़्यादा विकसित होता जा रहा था, वहीं पर दूसरी तरफ दूसरा वर्ग नीचे जा रहा था, ठीक है। और लोगों के अंदर में जब एकता आएगी तो उन्होंने जो इनकी आइडियोलॉजी थी कि भाई आप सबके अंदर में बांटो, सबका कल्याण करो, ठीक है, ईश्वर एक है इसको मान के चलो, जो सूदखोरी है उसको मत करो, व्यापार का हित इस प्रकार से होना चाहिए, इसका व्यापार करना चाहिए, इसका व्यापार नहीं करना चाहिए, सामाजिक दायित्व के ऊपर में जब इन्होंने जोर देना शुरू किया, तब उसके बाद क्या होता है कि जो व्यापारिक वर्ग होता है, राजनीतिक खतरा भी उनसे महसूस करने किया जाता है। जो मोहम्मद पैगंबर के द्वारा राजनीतिक वर्ग हो गया, व्यापारिक वर्ग हो गया, वो खतरा महसूस करता है कि कहीं ना कहीं हम, हमारे ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि उनका ये दावा करते थे कि सीधा अल्लाह से उनको शक्ति प्राप्त होती है, इसका भी एक इम्पैक्ट था, लोग इसकी बातों पर भरोसा करते थे। अब जैसे मान लो ये सीधा कहते थे कि भैया मुझे भगवान ने चुनकर भेजा है कि तुम जाओ, ये संदेश तुम फैलाओ, मैं भगवान नहीं हूँ, ठीक है। इनका ये मानना था कि मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं कोई देवता नहीं हूँ, मेरा मेन क्या है कि मुझे भगवान ने बोला है कि ये मैसेज है, ये मैसेज उनके तक पहुंचाओ। मैसेज क्या है? तो भैया सब शांति से रहो, सब एक दूसरे की कल्याण की भावना रखो, अगर आपके पास ज़्यादा धन है तो लोगों के अंदर में बांटो, गरीबों का कल्याण करो, ठीक है, समाज के अंदर में एकता की स्थापना करो, ठीक है, सूदखोरी मत खाओ, व्यापार सही तरीके से करो, ठीक है। इस तरीके का जो आइडियोलॉजी था ये लोगों के अंदर में डाल रहे थे, एक नियम कानून के तहत तो चलने की बात कर रहे थे, ठीक है, जो इंपैक्ट डाल रहा था। अब कोई बंदा बोले कि तू होता कौन है बोलने वाला, तो कहता है मैं तो हूँ ही नहीं भैया कोई, मुझे तो भगवान ने भेजा है कि ये बोलना है तो मैं ये बोल रहा हूँ। तो इस तरीके से चीज़ें लाई जाती हैं सामने। 622 में मोहम्मद पैगंबर जो थे मदीना आ जाते हैं और वहाँ पे जो उनका पूरा प्रक्रिया था मदीना आने का, ठीक है, मक्का से मदीना आने का जो पूरा प्रक्रिया था वो हिजरत कहलाता है, ठीक है। जब मक्का से मदीना आए मोहम्मद पैगंबर तो वो हिजरत कहलाया। रीज़न क्या होता है आने का कि जब मक्का के अंदर में बहुत ज़्यादा विरोध किया जाने लगता है, उनके ऊपर जब चीज़ें अलग बदलने जाती हैं, उनके हाथ से जब निकलने लगती है, तब मोहम्मद पैगंबर, ठीक है, जो होते हैं मक्का से मदीना आ जाते हैं। मोहम्मद पैगंबर ने समुदायों को जोड़ने की दिशा प्रदान करी, ठीक है, वे न्यायाधीश की भूमिका निभाते हुए आमंत्रित हुए। उनको न्यायाधीश एज जज के तौर पर इनवाइट किया गया कि आप इसको लीड करो, आप इसका फैसला करो। मोहम्मद जो पैगंबर थे उन्होंने धार्मिक भूमिका एवं राजनीतिक भूमिका तत्वों में भी समाहित हुए, ठीक है, धार्मिक तौर पे राजनीतिक तौर पे भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया। मोहम्मद पैगंबर ने मक्का के व्यापार की जो व्यवस्था थी उसको चुनौती दी। जो व्यापार व्यवस्था कहीं ना कहीं राजनीतिक से धर्म से ऊपर उठकर जो खड़ा हो रहा था उसको उन्होंने यहाँ पे चुनौती दी। 624 ईसा में मोहम्मद पैगंबर के काफिले को लूटकर, मोहम्मद पैगंबर ने काफिले को लूटकर सफल सेना नायक के तौर पे यहाँ पे स्तर प्राप्त किया। जैसे कि जब मदीना आए, मदीना आने के बाद उन्होंने एक सेना नायक के तौर पे भी यहाँ पे अपना शुरुआत किया, जहाँ पे जो मक्का के जो जो व्यापारी कबीले थे, ठीक है, जो व्यापारी लोग थे, उनके काफिले को लूटा गया, कबीलों को लूटा गया, जो सेनाओं को परेशान करते थे, जो लोगों को परेशान करते थे, जो लोगों का भला नहीं करते थे, उनको लूटा गया। लूटने के बाद यहाँ पे एक उन्होंने स्टेटमेंट सेट किया कि मैं यहाँ पे ये चीज़ें हूँ। उन्होंने एक सफल सेना नायक के तौर पर अपना स्तर प्राप्त किया कि मैं यहाँ पे सफल सेना नायक रहा। 625 ईसा में मक्का वासियों ने हमला किया परंतु वो असफल रहे। आपस में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था मक्का और मदीना का, वो यहाँ पे बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। मक्का वासी खाई की लड़ाई में पराजित हो गए। जो खाई की लड़ाई हुई वहाँ पे उन वो हार जाते हैं, वहाँ पे पराजित हो जाते हैं। मोहम्मद पैगंबर की जो इन सफलताओं ने कबीलाओं को आकर्षित किया, जो इस तरह से मोहम्मद पैगंबर जीत रहे थे तो जो बाकी कबीले थे वो भी इससे अट्रैक्ट हो रहे थे, परंतु मोहम्मद पैगंबर का मानना क्या था कि मक्का से टकराव नहीं चाहते थे, ठीक है, वो मक्का से लड़ना नहीं चाहते थे, दोनों मक्का और मदीना को लड़ाना नहीं चाहते थे, ठीक है, जिसके कारण से ये मेन रीज़न क्या था कि व्यापार हित नहीं है, अगर हम लड़ेंगे तो व्यापार हित नहीं है। तो जिसके का एक रीज़न ये रखा गया कि अगर हम लड़ते रहेंगे तो व्यापार तो हमारा नुकसान होता जाएगा, जो हमारा जो विकास हम कर रहे हैं वो नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो जिसके कारण से इन्होंने व्यापारी हित में लड़ाई को नहीं माना, ठीक है, और ये चीज़ें वहाँ पर लेके चलते हैं। छः तीस ईसा में एक संधि के तहत मक्का का समर्पण कर दिया, मक्का ने समर्पण कर दिया। मक्का पर नियंत्रण जो था, नियंत्रण के बाद में कबीली, कबील और जो मोहम्मद, कबीलों से जो मोहम्मद पैगंबर थे वो जुड़ने लगे। ठीक है, 630 के बाद क्या हुआ, जब मक्का ने समर्पण किया कि भैया हम तो हार मान गए, ठीक है, जो खाई की लड़ाई हुई थी उसके बाद उन्होंने समर्पण कर दिया। और उसके बाद जो अलग अलग कबीले थे, जो छोटे छोटे कबीले थे और बहुत सारे कबीले थे, वो मोहम्मद पैगंबर से जुड़ने लगे। मक्का के पतन के बाद देखा गया कि मोहम्मद पैगंबर ने धर्मांतरण पर बल दिया। ठीक है, जो लोग दूसरे धर्म को मानते थे, जो दूसरे धर्म को फॉलो करते थे, जो इस्लाम धर्म की आइडियोलॉजी को नहीं मान रहे थे, फिर उसके ऊपर इस्लाम धर्म को अपनाने के ऊपर में जोर दिया गया, फैलाव के ऊपर, विस्तार के ऊपर में जोर दिया गया। अब पैगंबर मोहम्मद ने, ठीक है, यहाँ पे मुस्लिम समुदाय का सर्वोच्च नेता बन चुके थे, जो मुस्लिम समुदाय के अंदर में सर्वोच्च नेता, जैसे मैंने अभी बताया क्रिश्चियन धर्म के अंदर में जो सर्वोच्च नेता होता है उसको हम पोप कहते हैं, तो सेम यहाँ पर मुस्लिम धर्म के अंदर में जो सर्वोच्च नेता थे वो मोहम्मद पैगंबर बन चुके थे इस टाइम पे। मोहम्मद पैगंबर ने अरबों की जो भाषा थी वो जरूरतों के अनुसार स्थापना स्थापित करी। ठीक है, क्या है, किस तरीके से उसकी भाषा स्थापित की गई। यद्यपि धर्मांतर के लिए जबरदस्ती नहीं की, की जाती थी, जो लोग थे वो धर्म के अंदर में ग्रहण करते थे, काफ़ी लोग अपने विश्वास से ग्रहण करते थे। यहाँ पे ये बोला गया है कि ज़बरदस्ती करके, ये नहीं कि ज़बरदस्ती करके यहाँ पे ग्रहण करवाया गया। जैसे कि आप देखोगे भारत के अंदर में औरंगजेब आया तो उसने मतलब तलवार की नोक पर इस्लाम धर्म लोगों से अपनाया, मंदिर को तोड़ा, ठीक है, तो क्या ज़बरदस्ती तरीके से उसने इस्लाम धर्म अपनाया। <clears throat> पर यहाँ पे बोला जाता है कि जो मोहम्मद पैगंबर थे उन्होंने इस्लाम धर्म अपनाने पर जोर तो दिया, पर किसी व्यक्ति, किसी समुदाय के ऊपर में ऐसा जोर नहीं, जबरदस्ती नहीं करी, जोर जबरदस्ती नहीं करी कि आपको इस्लाम धर्म अपनाना है। तो यहाँ पे ये भी चीज़ देखा जाता है। साथ साथ में देखोगे आप, इस्लाम इस्लाम ने केवल धार्मिक लोगों के आध्यात्मिक जरूरतों को पूरा किया, बल्कि अरबों की राजनीतिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और सामाजिक मनोवैज्ञानिक जरूरतों को भी पूरा किया। जो अरब के लोग थे उनकी जो राजनीतिक जरूरत थी, थी सांस्कृतिक जरूरत थी, आर्थिक जरूरत थी, सामाजिक जरूरत थी, मनोवैज्ञानिक जरूरत थी, उनके ऊपर में ये वर्क करते हैं, उनकी जरूरतों को भी पूरा करते हैं। अब इसके बाद क्या होता है, जैसे आप देखो ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट अगर आप देखोगे तो मक्का में पहले मोहम्मद पैगंबर रह रहे थे, उनका किस तरह की जो आइडियोलॉजी थी वो मक्का के अंदर में उन्होंने फैलाया। जब वो मक्का के अंदर में विकसित होने लगे, जब उनकी जो आइडियोलॉजी थी कहीं ना कहीं इंपैक्ट डाल रही थी राजनीतिक स्वरूपों पे, ठीक है, व्यापारिक स्वरूपों पे, तो जो व्यापारिक वर्ग था, राजनीतिक वर्ग था, वो खतरा महसूस करता है मोहम्मद पैगंबर से, जिसके बाद मोहम्मद पैगंबर को मक्का छोड़कर मदीना आना पड़ता है। मदीना में वो एक जज की भूमिका के तौर पे रहते हैं, न्यायाधीश के तौर पे जो भी फैसले होते हैं वो करते हैं। बाद में एक सेना नायक के तौर पे वो युद्ध लड़ते हैं मक्का वासियों से। मदीना में वो है, मदीना से वो मक्का वासियों से युद्ध लड़ते हैं, ठीक है। कई सारे युद्ध होते हैं, कबीलाओं को लूटपाट किया जाता है, जिसमें मक्का वासी हार जाते हैं। 630 में एक संधि की जाती है जिसमें मक्का जो होता है पूरी तरह से मदीना में समर्पित कर देता है मोहम्मद पैगंबर के आगे। जब समर्पण हो जाता है तो जो उसकी आइडियोलॉजी होती है वो लोगों में फैलना शुरू होती है। मोहम्मद पैगंबर भी इस्लाम धर्म को फैलाने पे जोर देते हैं, विस्तार करने पे जोर देते हैं, और वो अलग अलग सेक्टर में भी वर्क करना स्टार्ट करते हैं। जो अपनी आइडियोलॉजी है किस तरीके से हम विकसित कर सकते हैं। ऐसा नहीं था कि ये वाला आइडियोलॉजी सिर्फ इसी धर्म तक ही सीमित रहेगा, इस व्यक्ति तक ही सीमित रहेगा।
सब जगह फैलना चाहिए, इसके ऊपर में वो जोर देना स्टार्ट करते हैं। तो ये पूरा हमने पढ़ लिया। अब यहाँ पे क्या होता है, मोहम्मद पैगंबर की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद अब मोहम्मद पैगंबर की मृत्यु के बाद क्या हुआ, सबसे बड़ा प्रॉब्लम निकल कर ही आता है कि उन्होंने कोई उत्तराधिकारी नियम नहीं तय किया था कि मेरे बाद कौन बनेगा, मेरे बाद इस परंपरा को कौन लीड करेगा, तो इसके लिए कोई उन्होंने उत्तराधिकारी तय नहीं किया था, ठीक है। तो मोहम्मद पैगंबर की मृत्यु के बाद क्या होता है कि पूरा ये जो विभाजन शुरू हो जाता है, ठीक है, जिसके अंदर में क्या होता है कि पैगंबर मोहम्मद को ने कोई भी धार्मिक और राजनीतिक उत्तराधिकारी नियम नहीं दिया था कि भैया कौन मेरे बाद अगला बनेगा, खलीफा मतलब पैगंबर कौन बनेगा, ये उन्होंने नियम तय नहीं किया। धार्मिक मामलों के निर्देश हेतु खलीफा की नियुक्ति की गई, ठीक है, जो खलीफा थे उनकी नियुक्ति की गई कि भैया चलो जो भी धर्म से धर्म से रिलेटेड चीज़ें होंगी, ठीक है, उसके लिए एक व्यक्ति है जो ये चीज़ें करेगा। अब जैसे मान के चलो अचानक से प्रधानमंत्री की डेथ हो जाती है, ठीक है, तो प्रधानमंत्री की अगर डेथ होती है तो उसके बाद कोई ना कोई तो व्यक्ति चाहिए ना लीड करने के लिए। तो नॉर्मली क्या होता है कि जो उप प्रधानमंत्री होता है या जो गृह मंत्री होता है वो उन चीज़ों को संभालने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे गृह मंत्री बाकी चीज़ें तो थी नहीं, मोहम्मद पैगंबर थे वही लीड कर रहे थे बाकी चीज़ों को। तो यहाँ पे क्या किया जाता है, खलीफाओं का यहाँ पे कॉन्सेप्ट लाया जाता है और खलीफाओं की नियुक्ति की जाती है कि खलीफा क्या करेगा कि यहाँ पे धर्म का पूरा जो भी है आइडियोलॉजी वो संभालेगा। आज के समय में भी खलीफाओं का रूल चलता है, जो दुबई में, सऊदी अरेबिया में, अरब में बैठकर, अरब से बैठकर पूरे इस्लाम धर्म को लीड करते हैं, ठीक है। कोई भी अगर कुछ नया कानून आया गया तो खलीफाओं द्वारा उसको लागू किया जाता है कि खलीफाओं ने ये बोला तो उसको लागू करना है। तो आरंभ के अंदर में, आरंभ जब स्टार्टिंग के टाइम पीरियड की बात करोगे तो चार प्रमुख खलीफा हुए, अबू बकर, उमर, उस्मान और अली। ये चार खलीफा रहे, इनका टाइम पीरियड कुछ इस प्रकार से रहता है। इनका मेन रीजन क्या था कि जिसका धार्मिक मामलों से कोई हस्तक्षेप नहीं होता था, इतना ज्यादा वो धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करते थे, राजनीतिक तौर पर और धर्म के रिलेटेड वो निर्देश देते थे, उसके अंदर में वो चेंजेस करने का कोई कार्य नहीं करते थे। प्रथम खलीफा जो थे अब्बू, प्रथम खलीफा अब्बू हुए अबू बकर, जो मुस्लिम समुदाय की सत्ता बहाल करने का प्रयास किया उन्होंने कि किस तरह से मुस्लिम समुदाय का जो सत्ता है उसको बहाल कर सकते हैं। अबू के बाद उमर, ठीक है, उमर ने मिस्र के ईरान को अधिकृत किया, अपने अंडर में लेकर चले। इसी समय इस्लामिक शासन जो सरकारी पद्धति थी उसका वित्तीय व्यवस्था लाई गई, ठीक है। साथ साथ में देखोगे इन्होंने नई प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित करी, सैनिक शहरों का निर्माण किया, ठीक है जी, इससे सेना का इस्लामीकरण हो गया, जो सेना था उसका भी इस्लामीकरण किया गया। उमर की हत्या के बाद, जैसी उमर की हत्या होती है उसके बाद उस्मान खलीफा बन जाता है। इसने केंद्रीकृत सत्ता को स्थापित करने के लिए नीति कायम रखा तथा कुरान के पाठ का मानवीकरण किया। जो कुरान का पाठ है भैया वो पढ़ना चाहिए, लोगों के लिए भलाई का काम है, उसके लिए इन्होंने बात करी, ठीक है। यद्यपि प्रशासन अक्षमता के कारण से वित्तीय अनियमितता आ जाती है, जब प्रशासन सही तरीके से नहीं चलाया जाता है तो वहाँ पे वित्तीय प्रॉब्लम, इकोनॉमिक प्रॉब्लम यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। कबीलों में असंतोष फैल जाता है इसके बाद, ठीक है। मदीना में उस्मान की हत्या कर दी जाती है, जो उस्मान होता है यहाँ पे उसकी हत्या कर दी जाती है क्योंकि ये सही तरीके से प्रशासन व्यवस्था को कायम नहीं रख पाते हैं। इसके बाद जो खलीफा बनकर आते हैं, खलीफा दूसरा खलीफा बनता है अली।
ठीक है, इसने क्या किया, सीरिया में ए, मतलब सीरिया में खलीफा मानने से इनकार कर देगा। जैसे अली खलीफा बनता है तो सीरिया के अंदर में अली को खलीफा मानने से इनकार कर दिया गया और पहली बार गृह युद्ध का यहाँ पे सामना अरब करता है। ठीक है, गृह युद्ध मतलब क्या, आपस में ही लड़ना गृह युद्ध कहलाता है। क्योंकि इसका मेन रीजन क्या था, जो खलीफा चार थे तो पहला वाला खलीफा सही से रहा, दूसरा वाला खलीफा की मृत्यु हो जाती है, तीसरा वाला खलीफा की हत्या कर दी जाती है, चौथे वाले को खलीफा मानने से मना कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे गृह युद्ध शुरू होता है तो अलग अलग खलीफा बनकर उभरते हैं। जैसे आप बात करोगे तो मुआविया मुआविया 661 में खलीफा बनकर उभरता है, 680 तक रहता है। और इसने उमय्यद खलीफा की खिलाफत की प्रारंभ करा। जो उमय्यद था, उमय्यद वंश, उनका इन्होंने स्टार्ट किया। ये जो जो खली इस्लाम धर्म के अंदर में धर्मनिरपेक्ष के रूप की बात करते हैं, इन्होंने किस धर्मनिरपेक्ष की बात करी इस्लाम धर्म के अंदर में। मुस्लिम राज्य को केंद्रीकृत सत्ता स्थापित करने का कार्य किया। इसके बाद यहाँ पे मा, मारवान करके यहाँ पे आते हैं, छः सौ तिरासी में बनते, छः सौ पिचासी तक रहते हैं। इसके बाद अल अल अबद अल मलिक करके एक दूसरा खलीफा बनता है छः सौ पिचासी से लेकर सात सौ पाँच तक, जो केंद्रीकृत खिलाफत की सत्ता बहाल करते हैं। ठीक है, इनके द्वारा इसने केंद्रीकृत पर बल दिया, केंद्रीकरण पर बल दिया कि सभी चीज़ का एक सेंट्रलाइजेशन होना चाहिए। इसने राज्य के राज्य के आर्थिक संसाधनों को प्रत्यक्ष नियंत्रण रखने का प्रयास किया। इसके बाद यहाँ पे सुलेमान बनते हैं जो 1715 में बनते हैं और 1717 तक रहते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे परपीड़क और आशय खलीफा रहा यहाँ पे बनता है। ठीक है, उमर द्वितीय यहाँ पे खलीफा बनकर आते हैं। इसके बाद यादीजा द्वितीय, हासिम अल वदीदा, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से अलग अलग तरह के खलीफा बनकर आते हैं, जिनका जो टर्म पीरियड देखोगे तो बहुत छोटा छोटा रहता है और उतने ज़्यादा परिवर्तन यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है। जो अंतिम खलीफा देखोगे यहाँ मारवाड़ द्वितीय था, ठीक है, मारवान द्वितीय यहाँ पे अंतिम खलीफा के तौर पे जाना गया। ठीक है, इसके बाद भी यहाँ पे खलीफाओं का परंपरा रहा, अभी भी खलीफा ही बनते हैं, पर उनका जो रोल है ना वो नाम मात्र का रहता है। अगर किसी तरह का कोई चेंजेस हुआ, कोई त्यौहार को लेकर, कुछ चीज़ को लेकर, तो अरब से ही उसको लीड किया जाता है। अगर जैसे ईद मनाया जाता है या कुछ और मनाया जाता है तो नॉर्मल जो ग्रह नक्षत्र देखे जाते हैं, ग्रह नक्षत्र को देखते देखते अरब से ही उसको लीड किया जाता है कि अरब में ये चीज़ इस समय हो रहा है तो उसके हिसाब से पूरे विश्व के अंदर में ये वाला इस्लाम धर्म के अंदर में इस टाइम पे होना चाहिए, तो उसको अरब से ही लीड किया जाता है आज के समय में भी। ठीक है, तो यहाँ पे अगर नॉर्मली जो क्वेश्चंस बनकर आते हैं आपके इसको बुक के अंदर में या एग्जाम के अंदर में, क्वेश्चन यहाँ पे ये रहता है कि इस्लाम धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ, इस्लाम धर्म का इंपैक्ट क्या रहा, खलीफाओं का दौर किस प्रकार से रहा, मोहम्मद पैगंबर ने किस प्रकार से इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किया, किस प्रकार से फैलाया। तो कुछ इस तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं। जितने भी पॉइंट्स है ना, आप चैप्टर पढ़ लो या इस वीडियो को देख लो, इस पॉइंट्स को फॉलो अप कर लो, आपका पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आपके बुक में से ये सारे पॉइंट्स उठाए गए हैं, सारे पॉइंट्स आपके बुक में से ही लिए गए हैं, तो आपके लिए ईजी होगा इसको पढ़ना बुक के मुकाबले में। ठीक है, तो यहाँ पे मैं अपना वीडियो एंड करूँगा। बस एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी व्यूअर से कि जो मैंने क्वेश्चन ऑफ द वीडियो डाला था वो आप जरूर आंसर करें। ठीक है, कि पॉपवाद आज के समय में कौन है, करंट में पॉप हैं कौन, ठीक है, और कहाँ से ये लीड करते हैं ये ज़रूर बताएं। साथ साथ में जो भी हमारा चैनल है The E Nub NubInfo, उनको भी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अपने दोस्तों तक हमारे चैनल का लिंक को पहुंचाएं, क्योंकि आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से वीडियो बना सकें और अच्छे से मेहनत कर सकें। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हैं, वहाँ पे इसका नोट्स मिल जाएगा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, आपके लिए कुछ पे नहीं करना है, डायरेक्टली जाके आप नोट्स उसका ले सकते हैं और इसका यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो चैप्टर्स हैं पीछे के उसका भी नोट्स आपको वहाँ पे अवेलेबल है, वहाँ से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.